Hello guys, welcome back again. आप सभी का स्वागत एक बार फिर। और आज का जो वीडियो है वो है indianhockey मेंस टीम ने जो ओलंपिक में Medals जीते हुए हैं उसके ऊपर है, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं 1928 में जो ओलंपिक हुआ था एम्स्टर्डम में, उसमें भारतीय हॉकी ने क्या किया, राइट। तो देखिए क्या हुआ कि सबसे पहला जो जीत की शुरुआत, गोल्ड जीतने की जो शुरुआत है भारतीय टीम की, वो 1928 एम्स्टर्डम में जो ओलंपिक हुए थे नीदरलैंड में, वहाँ से शुरुआत हुई थी। और ये 1956 तक, 1956 तक लगातार गोल्ड मेडल जीते, छः गोल्ड, राइट। बीच में दो ओलंपिक जो है आई थिंक वो हुए नहीं थे वर्ल्ड वार टू के कारण, राइट। तो 1928 से लेकर 1956 तक भारत ने लगातार छः गोल्ड मेडल, भारतीय मेंस फील्ड हॉकी टीम ने छः गोल्ड मेडल जीते, जिसकी शुरुआत ये जो एम्स्टर्डम ओलंपिक है यहाँ से हुई, राइट। तो इसमें क्या था, पहला मैच जो था 17 मई 1928 को खेला गया था और जो गोल्ड मेडल मैच है वो 26 मई 1928 को खेला गया था। तो गोल्ड मेडल मैच जो था वो होस्टिंग नेशन नीदरलैंड और इंडिया के बीच में हुआ था और इंडिया ने आसानी से नीदरलैंड को थ्री जीरो से हरा दिया था, राइट। अब ये वाला जो मैच था, ये सॉरी ये वाला जो ओलंपिक था, इसमें सबसे ज़्यादा जो गोल किए किसने किए थे? मेजर ध्यानचंद ने सबसे ज़्यादा गोल किए थे। कितने गोल किए? चौदह गोल किए थे पाँच मैचों में, राइट। अब मेजर ध्यानचंद के बारे में तो कौन नहीं जानता, उनको क्या बोला जाता है, हॉकी का जादूगर, राइट। तो मेजर ध्यानचंद ने सबसे ज़्यादा गोल किए थे इस टूर्नामेंट में, चौदह गोल पाँच मैचों में, राइट। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में कुछ मैचेस और देख लेते हैं, राइट। तो देखिए 1928 में ओलंपिक में पहली बार भारतीय टीम ने भाग लिया और गोल्ड जीता। तो यहाँ तक का जो सफ़र है वो कैसा रहा, थोड़ा सा वो और देख लेते हैं हम। तो देखिए क्या है कि जो पहला मैच है 17 मई 1928, पिछली स्लाइड में ही बताया था मैंने, तो किसके साथ हुआ था? ऑस्ट्रिया के साथ में छः जीरो से ऑस्ट्रिया को हराया। ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया एक यूरोपियन कंट्री है, ऑस्ट्रेलिया एक अलग कॉन्टिनेंट, राइट। तो ऑस्ट्रिया को छः जीरो से हराया। 18 मई को बेल्जियम को नौ जीरो से हराया, डेनमार्क को पाँच जीरो से हराया, स्विट्जरलैंड को छः जीरो से हराया और 26 मई को फाइनल मैच हुआ हॉलैंड और इंडिया, या हॉलैंड को ही नीदरलैंड बोलते हैं, राइट। तो नीदरलैंड या हॉलैंड के अगेंस्ट जो भारत का मैच हुआ उसमें भारत ने हॉलैंड को तीन जीरो से हराया, राइट। जिसमें फाइनल मैच में जो दो गोल हैं वो तीन में से दो गोल ध्यानचंद ने किए थे, राइट। अब इसमें जो जो सबसे ज़्यादा गोल जो किन्होंने किए थे, ध्यानचंद ने किए थे। पिछली स्लाइड में मैंने बताया कि पाँच मैचों में कुल चौदह गोल करके टॉप स्कोरर ध्यानचंद रहे, राइट। अब ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे कि कौन-कौन से ओलंपिक में ध्यानचंद ने हिस्सा लिया था, राइट। तो ऐसा पूछ सकते हैं या ये पूछ सकते हैं कौन-कौन से ओलंपिक में ध्यानचंद ने एज अ हॉकी प्लेयर जो है हिस्सा वो नहीं लिया, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है। ये आ सकता है कि कप्तान कौन थे, कप्तान कौन थे? जसपाल सिंह मुंडा। जसपाल सिंह मुंडा जो है वो कप्तान थे इस टीम के। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि फाइनल में भारत ने किसके अगेंस्ट जीत कर जो है वो गोल्ड मेडल हासिल किया, हॉलैंड या नीदरलैंड, ये दोनों नाम आप याद रखना, दोनों ऑप्शन में आ सकते हैं, राइट। आगे बढ़ते तो अगला हम ओलंपिक देख रहे हैं 1932 में लॉस एंजलिस अमेरिका में ओलंपिक हुए, राइट। तब अमेरिका में ग्रेट डिप्रेशन का दौर चल रहा था, तो इतने सारे मैच, ज़्यादा मैच नहीं हो पाए, मात्र दो मैच भारत के हुए जापान और अमेरिका के साथ। तीन टीमों ने हिस्सा लिया था, जापान, अमेरिका, भारत, जिसमें से जापान को भारत ने 11-1 से बुरी तरह से हराया, राइट। और अमेरिका को तो 24-1 से कुचल ही दिया था इस मैच में, राइट। और कहना चाहिए 11 अगस्त 1932 को फाइनल खेला गया था, जिसमें अमेरिका को 24-1 से हराकर भारत ने गोल्ड मेडल जीता। दो ही मैच हुए थे, जापान के साथ और अमेरिका के साथ गोल्ड मेडल मैच, राइट। अब इसमें क्या थे कि रूप सिंह ने 13 गोल किए थे, सर्वाधिक गोल, राइट, इस पूरी जो ओलंपिक में, राइट। और ध्यानचंद ने कितने 11 गोल किए थे, 11 गोल ध्यानचंद ने किए थे और 13 गोल जो है रूप सिंह ने, रूप सिंह उनके भाई थे, राइट। तो और, और रूप सिंह के नाम पर ही मध्य प्रदेश ग्वालियर में क्रिकेट स्टेडियम है, रूप सिंह क्रिकेट स्टेडियम, राइट। तो ये आप याद रखना। और रूप सिंह स्टेडियम के बारे में मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो ये नाम बहुत अच्छा। एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि दोनों भाई कौन कौन से ओलंपिक में जो है साथ में हिस्सा लिया था। तो 1932 में तो हिस्सा लिया ही था, राइट। और 1932 लॉस एंजलिस ओलंपिक में कैप्टन कौन थे? लाल बुखारी, राइट। लाल बुखारी जो है वो कप्तान थे इस टीम के। और भारत ने अमेरिका को चौ चौबीस एक से हराकर गोल्ड जो है वो हासिल किया था, राइट। तो इसमें इतना इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़ते हैं हम। अगला जो ओलंपिक 1936 बर्लिन में हुआ, जर्मनी में, राइट। और ये ओलंपिक सबसे इम्पॉर्टेंट ओलंपिक, हॉकी के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट ओलंपिक में से एक है, राइट, क्योंकि भारत ने जर्मनी को फाइनल में हराकर गोल्ड हासिल किया था। और इस मैच को स्टेडियम में जो तानाशाह हिटलर हैं उन्होंने बैठकर देखा था, ऐसा कहा जाता है, राइट। तो ये जो ओलंपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसमें ये वाले ओलंपिक में भारतीय टीम के जो कप्तान थे वो ध्यानचंद थे, राइट। तो देखते हैं हम इसमें, देखिए क्या थे, कितने पूल मैच हुए, तीन पूल मैच हुए थे, जिसमें जापान को नौ जीरो से हराया था, हंगरी को चार जीरो से हराया था, यूनाइटेड स्टेट को सात जीरो से हराया था, राइट। पहला मैच तो हंगरी के साथ में हुआ था, ये थोड़ा सा ऊपर नीचे लग गया है। पहला मैच जो था वो हंगरी के साथ में हुआ था पाँच अगस्त को, फिर सात अगस्त को हुआ था जापान के साथ, जिसमें नौ जीरो से हराया था, राइट। फिर उसके बाद सेमीफाइनल हुए जिसमें फ्रांस को दस जीरो से भारत ने हराया था, राइट। और फिर बाद में गोल्ड मेडल मैच हुआ, फाइनल मैच, जिसमें जर्मनी को आठ एक से हराया था। देखिए अभी तो ये तो हमने देख लिया एक फैक्ट के रूप में। अब थोड़ी सी कुछ स्टोरी मैं बता देता हूँ आपको। हुआ क्या था कि होना था मैच चौदह अगस्त को, लेकिन मैच हुआ पंद्रह अगस्त को। क्यों हुआ? क्योंकि चौदह अगस्त को गिर गया आ, पानी, राइट, वहाँ पर। तो पानी गिरने से क्या हुआ, मैदान गीला हो गया था। उससे पहले क्या था कि एक अभ्यास मैच खेला गया था फाइनल मैच से पहले जर्मनी और भारत के बीच में, जिसमें जर्मनी ने भारत को अभ्यास मैच में हरा दिया था, राइट। तो इसका डर जो है वो ध्यानचंद्र और उनकी टीम के अंदर था कि कहीं हम फाइनल में हार ना जाएं, राइट। तो क्या हुआ था, देखिए उस समय की बात अलग थी। उस समय भारत में 1936 के आसपास भारत में एक स्वतंत्रता के प्रति भावना जागृत हो रही थी, राइट, कि हमें एक तिरंगे का सम्मान जागने लगा था, ठीक है। तो वो एक दौर ऐसा था। तो क्या हुआ कि ये लोग जो है अभ्यास मैच हार गए, इन लोग इन लोगों के अंदर नेगेटिविटी आना स्टार्ट हो गई, कहीं हम फाइनल मैच भी ना हार जाएं, राइट। तो इनके एक मैनेजर थे, टीम मैनेजर थे, वो एक छोटा सा तिरंगा झंडा लेकर आए उनके सामने और सामने तिरंगा झंडा रखा और तिरंगा झंडा रख कर ये बताया कि हमको तिरंगे का सम्मान गिरने नहीं देना है, हमें तिरंगे को ऊंचा ले जाना है, राइट। तो इस बात से आ, लोगों को काफ़ी बल मिला और उत्साह मिला और उसी उत्साह के साथ जो है टीम खेली और प्रैक्टिस मैच में बुरी तरह हारने के बाद भी आठ एक के बड़े अंतर से जर्मनी को हराया। और इस मैच के बाद जो हिटलर थे वो काफ़ी इम्प्रेस हो गए थे भारतीय टीम से और ख़ास करके ध्यानचंद से काफ़ी इम्प्रेस हुए और हिटलर ने उनको अपने देश की नागरिकता ऑफ़र की और साथ ही मिलिट्री में नौकरी के लिए भी उन्होंने ऑफ़र दिया। लेकिन ध्यानचंद ने पूरी तरह से नकार दिया और ध्यानचंद ने ऐसा कहा जाता है कि रिप्लाई में ये कहा था कि India not for sale, right. तो I hope आपको ये समझ में आया होगा और स्टोरी भी आपको अच्छी लगी होगी। आगे बढ़ते हैं। तो ये कुछ पिक्चर्स हैं फाइनल मैच की जो कि जर्मनी के अगेंस्ट खेला गया था, जिसमें जर्मनी को आठ एक से हराया था और सबसे ज़्यादा जो गोल है पूरे मैच में अड़तीस गोल भारत ने किए थे पूरे मतलब टूर्नामेंट में, और ध्यानचंद ने तेरह गोल करके सबसे ज़्यादा गोल का जो है एक उस मैच उस टूर्नामेंट में रिकॉर्ड रहा उनका तेरह गोल का, और उनके भाई ने नौ गोल करें और वो सेकंड पर रहे। बल्कि पिछले उसमें उनके भाई रूप सिंह ने ज़्यादा गोल किए थे और इस मैच में ध्यानचंद ने ज़्यादा गोल, तो पिछले मैच का इस मैच में कवर कर लिए दोनों भाइयों ने। और ये एक और वो ओलंपिक है जिसमें दोनों भाई साथ में खेले थे, राइट। तो I hope आपको क्लियर हो।
अब अगला जो ओलंपिक है वो लंदन में हुआ 1948 में। ये वर्ल्ड वार टू के बाद का ओलंपिक था। इसके बीच के दो ओलंपिक तो वर्ल्ड वार में चले गए, हो ही नहीं पाए। वर्ल्ड वार उन्नीस सौ वर्ल्ड वार सेकंड जो है वो उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक हुआ, राइट। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लंदन ओलंपिक की। तो लंदन ओलंपिक 1948 में जो हुआ उसमें भारत का ये जो है पहला गोल्ड था। कैसा पहला गोल्ड था भारत का? भारत स्वतंत्रता के पश्चात भारत का यह पहला, देश का पहला स्वर्ण पदक था, राइट। अब भारत को ग्रुप ए में रखा गया था, जिसमें ऑस्ट्रिया को आठ जीरो से, अर्जेंटीना को नौ एक से, स्पेन को दो जीरो से हराया, राइट। तो ये तीन मैच में तो भारत जीत गया। उसके बाद सेमीफाइनल में भारत ने नीदरलैंड को दो एक से हरा दिया था। फिर फाइनल मैच जो था वो ब्रिटेन के साथ था और ये मैच जीतने का बड़ा ही अपना एक अलग मज़ा था, क्योंकि अभी हाल ही में स्वतंत्रता मिली थी, राइट। किसके अगेंस्ट? ब्रिटेन के अगेंस्ट। और ये हम मैच भी जीत गए और साथ में गोल्ड मेडल भी हमको मिल गया। अब अब इन, इसमें हम बात कर लेते कप्तान कौन थे इस मैच में या इस टूर्नामेंट में की अगर हम बात करें तो कप्तान कौन थे? किशन लाल थे। अब इसमें मैंने काफ़ी सर्च किया तो मुझे कहीं मिला नहीं, लेकिन एक जगह बस मुझे एक न्यूज़ में मिला था उस समय की कि किशन लाल जो थे उन्होंने सर्वाधिक गोल किए थे, लेकिन ये इस बात पर मैं श्योर नहीं क्योंकि मुझे कहीं मिला नहीं है कि लंदन ओलंपिक में जो भारतीय हॉकी में सर्वाधिक गोल किसने की, इसका कोई ठोस वो नहीं मिला, इसलिए मैंने यहाँ पर क्वेश्चन मार्क भी लगाया हुआ है, राइट। तो आप याद रखना कप्तान किशन लाल थे। आगे बढ़ते हैं हम। तो अगला ओलंपिक उन्नीस सौ बावन का हेलसिंकी में हुआ, नीदरलैंड में, जहाँ पर भारत ने पांचवी बार लगातार गोल्ड मेडल जीता पांचवें ओलंपिक में हॉकी में, राइट। और ये जो है इसका जो गोल्ड मेडल मैच या फाइनल मैच वो नीदरलैंड के और भारत के बीच में हुआ, जिसमें नीदरलैंड को भारत ने हराया और गोल्ड मेडल हासिल किया। अब हम कुछ और मैच की बात कर लेते हैं। भारत ने अपने पहले मैच में ऑस्ट्रिया को चार जीरो से हराया लगातार, मतलब देखें तो बहुत सारे इसमें पहला मैच ऑस्ट्रिया के साथ ही होता था, तो ऑस्ट्रिया को चार जीरो से हराया। सेमीफाइनल मैच में भारत ने ब्रिटेन को तीन एक से हराया और फाइनल जो मैच है, जैसा कि मैंने कहा नीदरलैंड के साथ में हुआ था, तो छः एक से हराकर गोल्ड मेडल भारत ने जीता। अब यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा गोल बलबीर सिंह ने की। देखिए बहुत सारे बलबीर सिंह हुए हैं, लेकिन ये जो बलबीर सिंह हैं जिनकी बात हम कर रहे हैं, इनको सीनियर बोलते हैं, बलबीर सिंह सीनियर। और इनने एक मैच में, फाइनल मैच में ही सबसे ज़्यादा गोल, पाँच गोल का जो है रिकॉर्ड जो है वो उस समय बनाया था, राइट। और तो इसमें भी भारत ने गोल्ड जीता और ये भारत का लगातार पांचवा गोल्ड था। आगे बढ़ते हैं हम।
तो अगला जो ओलंपिक है 1956 मेलबर्न में हुआ, राइट, ऑस्ट्रेलिया में मेलबर्न में हुआ। एमसीजी जो क्रिकेट ग्राउंड है, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड वहाँ पर हुआ, राइट। और इसमें जो है भारत ने पूरे ओलंपिक में, पूरे ओलंपिक टूर्नामेंट में एक भी गोल नहीं खाया। ये इकलौता ऐसा ओलंपिक रहा जिसमें एक भी गोल भारत ने दिया ही नहीं, ठीक है, सामने वाली टीम को। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसा आपसे पूछ सकते हैं कि ऐसा कौन सा ओलंपिक था जिसमें पूरे टूर्नामेंट में भारत ने एक भी गोल नहीं दिया, तो वो कौन सा है? उन्नीस सौ छप्पन का मेलबर्न। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो भारत ने पूरे टूर्नामेंट में एक भी गोल नहीं दिया और ये लगातार छठवां गोल्ड जीता भारत ने, राइट। पिछला पांचवा था जैसा कि मैंने बताया, और ये छठवां लगातार गोल्ड था। अब भारत ने अपने ग्रुप मैच में अफगानिस्तान को चौदह जीरो से बुरी तरह हराया, अमेरिका को सोलह जीरो से बहुत ही बुरी तरह हराया, राइट, और सिंगापुर को छः जीरो से हराया। तो ये तो ग्रुप स्टेज के थे। बाकी सेमीफाइनल में भारत ने जर्मनी को एक जीरो से हराया और फाइनल पाकिस्तान के साथ हुआ था। पाक I think Pakistan के साथ ये पहला मैच था भारत का Olympics में, और फाइनल में एक जीरो से हराकर भारत ने स्वर्ण पदक जीता, राइट। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। और ये भारत का लगातार छठवां गोल्ड था। तो भारत ने 1928 से जो सफ़र हुआ 1956 तक लगातार छः गोल्ड मेडल जीते हैं फील्ड हॉकी में, ओलंपिक्स में वो भी, राइट। तो भारत उस समय बहुत, इसी को बोला जाता, 1928 से लेकर 1956 तक का ये जो है हॉकी का गोल्डन एरा रहा। यहाँ से थोड़ा हल्का हल्का हॉकी में डिके जो है, या हम बोल सकते हैं कि हॉकी में थोड़ा सा गिरावट जो है स्तर में आना स्टार्ट हो गई थी। आगे बढ़ते हैं हम। अब अगला जो गोल्ड है, देखिए बीच में भी कुछ भारत ने हिस्सा लिया और मेडल जीते, लेकिन गोल्ड जो है अगला वो 1964 के टोक्यो ओलंपिक में आया, राइट। और अभी 2021 का टोक्यो ओलंपिक में आपको पता है भारतीय मेंस हॉकी ने ब्रॉन्ज मेडल जीता और वुमेंस हॉकी फोर्थ पोजीशन पर रही। तो काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा। ये वापस से जहाँ तक मेरे हिसाब से अब हॉकी जो है वापस से स्पीड पकड़ने वाली, क्योंकि भारत ने बहुत अच्छा इन्वेस्ट किया है स्पोर्ट पर। कई मतलब और ओलंपिक के अलावा अगर इस ओलंपिक में जो रिजल्ट देखें उसके आधार पर, राइट। चलिए आगे बात करते हैं हम। तो टोक्यो ओलंपिक की हम बात कर रहे हैं, उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ और भारत ने अपने जो आ, सात पूल मैच है उनमें से पांच जीते, दो ड्रा रहे। इस मैच में काफ़ी मतलब बहुत सारे मैच हुए थे, तो उनमें सारे मैच तो हम नहीं देख सकते क्योंकि बहुत सारे मैच हुए थे इसमें। तो भारत ने कुल मिला के सात पूल मैच खेले थे जिसमें से पाँच जीते और दो ड्रा खेले, हारा तो एक भी नहीं। भारत ने सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया को पाँच एक से हराया था और फाइनल में पाकिस्तान को एक जीरो से हराया, राइट। तो फाइनल में पाकिस्तान को एक जीरो से हराकर गोल्ड मेडल जीता। ये मैच भी काफ़ी पाकिस्तान के साथ हुआ था, तो काफ़ी अच्छा मैच हुआ होगा। और यहाँ पर जो है देखिए, यहाँ से 1964 टोक्यो ओलंपिक से ही ऑस्ट्रेलिया का जो है राइज चालू हो गया था हॉकी में, और अभी तक ऑस्ट्रेलिया एक बहुत अच्छी टीम है। तो ऑस्ट्रेलिया के यहाँ से हॉकी अच्छा होना स्टार्ट हुआ। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम बात करते हैं जो लास्ट गोल्ड मेडल भारत का आया वो मॉस्को, रूस में जो मॉस्को 1980 में ओलंपिक हुए थे, उसमें भारत का जो है वो लास्ट गोल्ड मेडल आया और भारत ने अपने इस फाइनल मैच में स्पेन को चार तीन से हराकर ये गोल्ड जीता। इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और कुछ बात नहीं है जीत मतलब पढ़ने लायक। इसमें बस इतना ही पूछ सकते हैं कि मॉस्को ओलंपिक 1980 में लास्ट गोल्ड मेडल आया था और ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और किसको हराया था फाइनल में? स्पेन को हराया था, चार तीन से हराया था, राइट। और ये आठवीं बार गोल्ड था, लगातार नहीं था लेकिन ये आठवीं आठवां गोल्ड था भारत का। इसके बाद भारत ने अभी तक हॉकी में गोल्ड मेडल तो नहीं जीता है, राइट, ओलंपिक में। तो I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम कुछ अन्य बीच में जो मेडल मैच हुए थे ओलंपिक ओलंपिक में भारत ने जो मेडल्स जीते थे उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो 1960 में जो ओलंपिक हुआ था इटली रोम में, राइट, और इस ओलंपिक में भारत ने गोल्ड नहीं जीत सका। फाइनल मैच में पाकिस्तान के द्वारा एक जीरो एक से भारत जो हार गया, राइट। भारत जो है जीरो एक से पाकिस्तान के अगेंस्ट हार गया और भारत सिल्वर मेडल से ही भारत को संतोष करना पड़ा। मैक्सिको ओलंपिक उन्नीस सौ अड़सठ में हुए, राइट, और मैक्सिको ओलंपिक में मैक्सिको सिटी में हुए थे और भारत ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। किसको? जो ब्रॉन्ज मेडल मैच किस किस के बीच में हुआ था? जर्मनी और भारत के बीच में हुआ था, जिसमें जर्मनी, पश्चिमी जर्मनी को, या हम क्या बोल सकते हैं वेस्ट जर्मनी को दो एक से हराकर भारत ने कांस्य पदक जो है या ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। आगे बढ़ते हैं हम। तो 1972 के म्यूनिख ओलंपिक में एक अन्य मेडल भारत को हाथ लगा, ब्रॉन्ज मेडल, राइट। यहाँ पर सेमीफाइनल में पाकिस्तान से भारत का मैच हुआ था, जिसमें पाकिस्तान ने भारत को दो गोल से हरा दिया था और भारत जो है एलिमिनेट हो गया था, राइट, गोल्ड के लिए। तो फिर भारत का थर्ड पोजीशन के लिए ब्रॉन्ज मेडल मैच हुआ, जिसमें नीदरलैंड को दो एक से हराया था, राइट। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। देखिए उन्नीस सौ बहत्तर का जो ओलंपिक है वो इजरायली खिलाड़ियों की हत्या के कारण काफ़ी फेमस है। उस समय एक पहला ये वो था जिसमें इतने सारे खिलाड़ियों की, और वो भी जहां ओलंपिक हो रहा वहां पर घुसकर हत्या कर देना, तो ये मतलब हुआ था, जिसका बदला बाद में इजराइल ने ढंग से लिया था। I hope आपको ये इतना क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ते हैं।
तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर करना। ये जो वीडियो है इसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन विकीपीडिया से ली गई है, राइट। और बाकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आईओसी की साइट से ली गई है और हॉकी इंडिया की साइट से ली गई है, राइट। आप वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। और ये जो वीडियो है ये इतना इंपॉर्टेंट वीडियो है कि आपको मैं गारंटी लेता हूँ आपको ऐसा वीडियो बहुत ही मुश्किल से मिलेगा एक तो, और मिलेगा तो शायद वो हिंदी में ना मिले आपको, राइट। और इसमें जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वो इन्फॉर्मेशन आपको एक जगह तो मिल ही नहीं सकती, इम्पॉसिबल है एक जगह मिल पाना, राइट। तो I hope आपको पसंद आया होगा और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।